Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 23rd of May 2021. तो गाइज आज है तारीख 23 मई 2021 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। नाउ देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs का वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है स्वीडन को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। यहाँ पे पहला आर्टिकल बात करता है कोविड के केसेस के बारे में। तो हम लोगों ने देखा अभी पिछले दिनों में जो केसेस हैं वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नज़र आ रहे थे, लगभग साढ़े तीन लाख के आसपास डेली बेसिस पर कोविड के केसेस देखने को मिल रहे थे। ना वो जो केसेस हैं वो लगातार डिक्लाइन होते हुए नज़र आ रहे हैं आज के टाइम पर। आप देख पाओगे पिछले 24 घंटे के अंदर 2 लाख फ्रेश केसेस देखने को मिले हैं और जो हमारा पॉजिटिविटी रेट है वो भी कम होता हुआ नज़र आया, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। ओके, ना उसमें एक छोटा सा आर्टिकल और ऐड किया गया है, वो यह है, आप देख पाओगे रशियन वैक्सीन है जो कि काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, वो कौन सी है, स्पुतनिक 5। इसके जो 18 मिलियन डोजेज हैं वो इंडिया के अंदर अवेलेबल करवाए जाएंगे अगस्त तक, उसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। ओके, ताकि आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर जो हमारे यहाँ वैक्सीन की शॉर्टेज है उसको उसको पूरा किया जा सके, जल्द से जल्द हम लोग अपनी पूरी पॉपुलेशन को वैक्सीन लगा लगा सकें। उसके बाद जो ये स्पुतनिक लाइट करके एक सिंगल डोज वैक्सीन है, इसका भी प्रोडक्शन हो सकता है हमारे इंडिया के अंदर, ठीक है। इस जैसे ही हम लोग को परमिशन मिलेगी तो इसका प्रोडक्शन भी हम लोग इंडिया के अंदर देख पाएंगे, ऐसा यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिया गया है। तो इस आर्टिकल के अंदर यही था, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। अब यहाँ पे बात करते हैं इस वाले आर्टिकल की, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाता है। देखो हो क्या रहा है आज के टाइम पर, कोविड तो फैलता हुआ नजर आ रहा है, उसी के साथ साथ एक और प्रॉब्लम, एक और बीमारी देखने को मिल रही है, वो है म्यूकर माइकोसिस। ठीक है, बहुत सारे राज्यों के अंदर ये काफ़ी तेज़ी से फैलती हुई नजर आई है। नाउ यहाँ पर आप देख पाओगे जो गुजरात है वो एक हॉटस्पॉट बन चुका है, मतलब कि जो म्यूकर माइकोसिस के केस हैं वो सबसे ज़्यादा गुजरात के अंदर आप देख पाओगे। एक यहाँ पे एक रिपोर्ट बताती है कि लगभग 2000 के आसपास जो है, 2000 से ज़्यादा ही म्यूकर माइकोसिस के केस यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। नाउ अभी आपको मालूम होगा, हाल ही में हमने डिस्कस भी किया था कि ये जो म्यूकर माइकोसिस डिजीज़ है इसको बहुत सारे स्टेट्स ने मिलकर एक एपिडेमिक बोल दिया है, मतलब कि ये जो बीमारी है एपिडेमिक है। नाउ ये एपिडेमिक और पेंडेमिक के बीच में क्या डिफरेंस होता है मैं पहले भी बता चुका हूँ, चलो मैं बता देता हूँ। देखो, चलो मैं आपको पिक्चर के थ्रू समझाता हूँ।
नाउ यहाँ पर देखो, जो एपिडेमिक वाली डिजीज़ होती है ना, ये किसी पर्टिकुलर एरिया में, किसी पर्टिकुलर कंट्री के अंदर फैलती जाती है। लेकिन वहीं जो पैंडेमिक है, महामारी जिसको हम लोग बोलते हैं, ये पूरी दुनिया के अंदर फैलना चालू हो जाती है। एग्जाम्पल आप देख सकते हो कोरोना वायरस, यहाँ पे आप देख पाओगे ये पिक्चर ऊपर दे रखी है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रखना, जो पैंडेमिक है यानी कि महामारी, वो तो पता नहीं कितनी फैलती जाती है, कितने लोग मरते हैं, कुछ यहाँ पर हमारे पास इन्फॉर्मेशन होती है, कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, ठीक है। अब यहाँ पर एक पर्टिकुलर रीजन में फैलने वाली बीमारी को एक पर्टिकुलर कंट्री के अंदर फैलने वाली बीमारी को हम लोग एपिडेमिक का दर्जा दे रहे हैं। नाउ हो क्या रहा है, अभी यहाँ पर बहुत सारे स्टेट्स के द्वारा इस बीमारी को एपिडेमिक डिक्लेयर किया गया है। Now question ये है, इसको हम लोग कैसे डिक्लेयर करते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर दे रखी है। देखो, इसको एपिडेमिक तो हम डिक्लेयर करेंगे, हमारे पास कुछ प्रोविजंस हैं, वो कहाँ पर हैं, epidemic disease of act nineteen sorry eighteen fifty seven. तो आपको ध्यान रखना है, ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1857 है, इसके तहत हम लोग एपिडेमिक डिक्लेयर कर सकते हैं। नाउ यहाँ पे हमने देखा इस बीमारी के बारे में, ये म्यूकर माइकोसिस है। नाउ अब हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये म्यूकर माइकोसिस, तो काफ़ी न्यूज़ के अंदर है, इसके बारे में पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये जो म्यूकर माइकोसिस है, ये एक फंगाई, फंजल इन्फेक्शन देखने को मिलेगा, ये फंजाई से फैलता हुआ नज़र आता है और आपके जो ऑर्गन्स है, वेरियस ऑर्गन्स को अफेक्ट करता है, जैसे कि ब्रेन हो गया, ईयर, नोज़, थ्रोट, माउथ और जो आइज़ हो गई, उनको भी काफ़ी बुरी तरीके से ये अफेक्ट करता है, बहुत सारा डैमेज यहाँ पे कर देता है। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है, ये डिजीज़ होती कैसे है। देखो, ये डिजीज़ उन लोगों के अंदर कॉमन है जिनको डायबिटीज़ वाली प्रॉब्लम है, ठीक है, शुगर की प्रॉब्लम है, उन लोगों के अंदर ज़्यादातर देखने को मिली है। इनफैक्ट हमने जो हाल ही में देखा कोविड के केसेस वाले जो पेशेंट्स हैं उनके अंदर जो ये म्यूकर माइकोसिस फैलता हुआ नजर आया है, तो उन पेशेंट्स के अंदर भी जो ये जो डायबिटीज़ वाली प्रॉब्लम है वो कॉमन थी, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पे डायबिटीज़ कॉमन रहा है, शुगर लेवल यहाँ पे एक तरीके से हाई रहा है, जिसकी वजह से ये डिजीज़ देखने को मिली है। नाउ अब यहाँ पे म्यूकर माइकोसिस के सिम्टम्स क्या क्या हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपकी स्टफी नोज़ हो जाती है, ठीक है, और जो है नोज़ में सबसे ज़्यादा दिक्कत आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद जो है स्किन से रिलेटेड यहाँ पे प्रॉब्लम होगी और जो आँखें हैं वो सूजने लगेंगी, फेशियल पेन होने लगेगा, हेडेक होने लगेगा, ठीक है। उसके बाद आप कह सकते हो कि जो आपको दिखना थोड़ा सा कम होने लगेगा, आंखें एकदम से लाल होने लगेंगी। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आंखों में हो जाती है, आंखें बंद सी होने लगती हैं, सूजन से एकदम लाल हो जाती हैं, वहाँ सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अगर आप लोग गूगल पर जाकर कुछ पिक्चर्स देखोगे ना म्यूकर माइकोसिस के, तो आप देख नहीं पाओगे, इस तरह की कंडीशन हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे ट्रीटमेंट की बात करें तो क्या इसका कोई ट्रीटमेंट है? हाँ, ऑब्वियस सी बात है ट्रीटमेंट है, लेकिन ट्रीटमेंट बताने से पहले एक चीज़ और ध्यान रखना, म्यूकर माइकोसिस कोई ये नई बीमारी नहीं है, ये पहले ही आ चुकी थी, ये बहुत पहले की बीमारी है जो कि हम लोग को वापस से देखने को मिली है। रीज़न क्या है, सडनली इसके जो डिजीज़ के इंक्रीज़ होता हुआ नज़र आया है, मतलब कि लगातार ये बढ़ती हुई नज़र आई है, उसकी वजह से वापस से न्यूज़ के अंदर आ गई है, हम लोगों को मालूम चल रहा है, ठीक है। लेकिन ये बीमारी बहुत पहले की है, इसको आपको ध्यान रखना है। नाउ इसका जो ट्रीटमेंट है वो पहले ही आ चुका है, वो क्या है, एम्फोटेरिसिन बी। ये ड्रग का इस्तेमाल करके जो है इस बीमारी को ट्रीट किया जा सकता है। उसके बाद एक चीज़ ये भी आती है, देखो ये उन लोगों के अंदर फैलती हुई नज़र आती है, एक तो डायबिटीज़ वाले पेशेंट हो गए, दूसरा जो जो बंदा स्टीरॉइड्स का ज़्यादा इस्तेमाल करेगा, स्टीरॉइड का ज़्यादा इस्तेमाल करने से भी क्या होता है, बॉडी के अंदर ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है। अगेन जो है क्या होगा, मतलब वही डायबिटीज़ वाली सिचुएशन देखने को मिलेगी। तो जो स्टीरॉइड का यूज़ है उसको आपको कम करना पड़ेगा। दूसरा यहाँ पर ये सोल्यूशन हो सकता है इसका। तीसरा सोल्यूशन ये होता है कि अगर ये फंगस आपके बॉडी पार्ट्स को काफ़ी बुरी तरीके से अफेक्ट कर चुका है तो फिर उसमें सर्जरी करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है। सर्जरी करके हम लोग इस फंगस के ग्रोथ को रोक सकते हैं। ओके, नाउ कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स हैं, मतलब कि क्या क्या स्टेप हम उठा सकते हैं ताकि ये म्यूकर माइकोसिस हमें हो ही ना। तो उसके लिए आपको अपना जो ब्लड शुगर लेवल है उसको हमेशा अपना कंट्रोल में रखो, ठीक है, उसको चेक करते रहो, कंट्रोल में रखो। दूसरा यहाँ पर सबसे बड़ा रीज़न यह है कि देखो जैसे आप लोगों को कुछ ऐसा महसूस होता है, जैसे आप लोगों को लगता है कि हाँ ये म्यूकर माइकोसिस के सिम्टम्स है, इसी के लक्षण हैं, तो फटाफट इसका ट्रीटमेंट कराओ, क्योंकि ये ज़्यादा बेटर होगा। जितनी जल्दी ट्रीटमेंट होगा उतनी जल्दी हम लोग ठीक हो पाएंगे। ओके ना उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल। देखो यहाँ पर बात करी गई है यास के बारे में। ये एक साइक्लोन है यास। ओके नाउ ये बोला जा रहा है कि अभी हमने देखा कि एक साइक्लोन आया था, ठीक है, जिसका नाम था ताउते। अब यहाँ पर एक और साइक्लोन हम लोगों को देखने को मिल रहा है और वो है यास, और ये जल्दी हिट करने वाला है कहाँ पर, ओडिशा यानी बे ऑफ बंगाल वाले कोस्ट पर ये हिट करेगा, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। यानी कि अभी हम लोग एक साइक्लोन से गुजरे हैं, अब यहाँ पर दूसरा साइक्लोन सर पे खड़ा हो गया है और ये 26 मई पे ऐसा लग रहा है कि 26 मई को हिट करेगा। तो आज 23 मई हो गई, यानी तीसरे दिन पर, आने वाले तीसरे दिन पर यह हिट कर सकता है। और इसको एक वेरी सीवर साइक्लोनिक स्टॉर्म बोला गया है। नाउ ये वेरी सीवर साइक्लोनिक स्टॉर्म क्या होते हैं आगे हम डिस्कस करेंगे। अब ये सारी इन्फॉर्मेशन किसने दी है? ये इन्फॉर्मेशन दी गई है आईएमडी के द्वारा, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा, हमारे मौसम विभाग के द्वारा। तो आईएमडी वाली इन्फॉर्मेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो ये इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, ये एक एजेंसी है किसकी, ministry of earth of earth sciences की, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में आती है। आईएमडी का जो हेडक्वार्टर है वो आप दिल्ली में देख पाओगे, इसके बहुत सारे रीजनल ऑफिसेज भी देख पाओगे। लेकिन यहाँ पे मेन मुद्दा क्या है, आईएमडी का काम क्या है। आईएमडी का काम यह है वेदर को फोरकास्ट करना, यानी जो मौसम है उसकी भविष्यवाणी करना, कल कैसा मौसम रहने वाला है। और साथ ही साथ ये लोग साइक्लोन को भी फोरकास्ट करते हैं, ठीक है। साइक्लोन के लिए भी यही जिम्मेदार है, मतलब देखते हैं, बताते हैं कि हाँ साइक्लोन वाली सिचुएशन कहाँ पर है। अभी जैसे हमने ये आर्टिकल पढ़ रहे हैं, यहाँ पर ये जो साइक्लोन आने वाला है ये इन्फॉर्मेशन किसने दी है, ये भी आईएमडी ने दी है। तो साइक्लोन की भी प्रोडिक्शन ये लोग करते हुए नजर आते हैं। ओके, सबसे पहली बात, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट को एस्टेब्लिश करा गया था 1875 में, और जो हेनरी फ्रैंकिस ब्लैनफोर्ड थे ये अपॉइंट करे गए थे एज अ, आप कह सकते हो फर्स्ट मेट्रोलॉजिकल रिपोर्टर, यानी इसके पहले रिपोर्टर कौन थे, वो ये पर्सन थे। फिर उसके बाद सर जॉन एलियट आए, इनको अपॉइंट किया गया एज अ डायरेक्टर जनरल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है इसके बारे में, इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिल ही जाएगा। नाउ अभी अभी भी यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स हैं जो कि हमारे एग्जाम्स के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि ये जो साइक्लोन है ये बे ऑफ बंगाल के अंदर देखने को मिलेगा और बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में लो प्रेशर एरिया बनना चालू हो चुका है, क्योंकि अब ये साइक्लोन है वो लो प्रेशर एरिया के बाद ही बनना चालू होगा। कैसे होगा आगे डिस्कस करेंगे, चलो फिर शुरुआत करते हैं। नाउ देखो, अभी हमने देखा एक साइक्लोन आया था ताउते करके, है ना। दूसरा साइक्लोन हमें ये यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है यास। अब ये जो साइक्लोन है ये एक ट्रॉपिकल साइक्लोन है। अब ट्रॉपिकल साइक्लोन कौन से होते हैं पहले आपको जानना ज़रूरी है। देखो आप देख पाओगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ पे होता है, ठीक है, जो कि इंडिया के मिडल मिड पाथ से गुजरता है। उसके बाद नीचे आप देख पाओगे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, उसके नीचे यहाँ पे आपको इक्वेटर देखने को मिलेगा। नाउ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में जो साइक्लोन्स आते हैं उसको हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं। और ये जो साइक्लोन है ना, इसका जो नाम है ये अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे कि इंडिया वाले रीजन में आएगा और कुछ वेस्टर्न नेशंस में आएगा तो इसको साइक्लोन के नाम से जाना जाता है। और अगर ये सदर्न अमेरिका वाले साइड में आएगा तो इसको हरिकेन के नाम से जाना जाता है। और जापान और चाइना में आएगा तो इसको टाइफून के नाम से जाना जाता है। ऑस्ट्रेलिया की साइड आएगा तो इसको विली विलीज के नाम से जाना जाता है। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ओके, छोटी सी इन्फॉर्मेशन है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। नाउ यहाँ पे अब यहाँ पे और क्या क्या चीज़ें हैं, अभी हमने देखा ये जो साइक्लोन है जिसके बारे में बताया जा रहा है यास साइक्लोन, ये वेरी सीवर साइक्लोनिक स्टॉर्म है। अब ये वेरी सीवर साइक्लोनिक स्टॉर्म कौन से होते हैं, जिनकी हवा की स्पीड जो होती है, स्टॉर्म जो आंधी तूफान आ रहा है, जिनमें हवा की स्पीड जो ये होगी 118 से लेकर 221 किलोमीटर पर आवर की, यानी कि हवा की स्पीड जितनी ज़्यादा होगी वो साइक्लोन उतना ज़्यादा खतरनाक होगा, लॉजिकल सी बात है, है ना। यहाँ पर आप देख पाओगे ये जैसे जैसे हवा की स्पीड कम हो जाएगी, इसको पहले हम लोग डिप्रेशन बोलते हैं, फिर ये डीप डिप्रेशन होता है, यानी कि इसमें थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगी स्पीड। उसके बाद साइक्लोनिक स्टॉर्म स्पीड थोड़ी सी और इंक्रीज हो जाएगी। यहाँ पे आप देख पाओगे जो अभी हमने ताउते वाला साइक्लोन देखा था वो भी वेरी सीवर साइक्लोनिक स्टॉर्म था, ठीक है। अब यहाँ पर जो हम दूसरा वाला साइक्लोन देखने वाले हैं वो भी एक वेरी सीवर साइक्लोनिक स्टॉर्म है, इसके बारे में यहाँ पर याद रखना। नाउ अब क्या क्वेश्चन उठता है, अभी हमने ये भी डिस्कस किया था कि देखो ये जो ताउते साइक्लोन था इसका नाम किसने दिया था, इसका नाम आया था म्यांमार से, ठीक है, म्यांमार कंट्री ने सजेस्ट किया था, इसका उसका मतलब था गेको। लेकिन अब ये जो यास साइक्लोन है आज के टाइम पर देख पा रहे हो, इसका नाम किसको किसने दिया है, कौन सी कंट्री ने दिया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसका नाम दिया गया है या, ये जो यास साइक्लोन है इसका नाम आया है ओमान के द्वारा, ठीक है, ओमान ने इसका नाम दिया है और इसका आप कह सकते हो मतलब है गुड फ्रेगनेंस, अच्छी खुशबू। इसको अगर अगर हम इंग्लिश वर्ड से कनेक्ट करें तो ये जैस्मिन के टाइप से, जैस्मिन से आप इसको ईजिली कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ओके, नाउ अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है ये साइक्लोन बनते कैसे हैं। तो देखो साइक्लोन में होता क्या है, ये आप सी लेवल देखोगे, ठीक है, समुद्र वाला एरिया देखोगे, यहाँ पे क्या होता है, अब आ, मैंने आपको बताया कि ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और इक्वेटर वाला बीच वाला रीजन है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, जो सन की रेज है ना, सूरज की किरणें लगातार एकदम खड़ी किरणें पड़ती हैं। इससे क्या होता है, जो पानी का लेवल है यानी जो समुद्र है उस वो गर्म होने लगता है, पानी गर्म होने लगता है, पानी गर्म होगा तो भाप निकलेगा, ठीक है, ये इवेपोरेशन निकलता है। अब ये इवेपोरेशन निकलता है यानी कि अब अगर हम बात करें कितना गर्म हो जाएगा पानी, लगभग 27 डिग्री सेल्सियस तक, 27 डिग्री तक हो जाएगा, तो फिर इसमें से भाप निकलने लगेगा और भाप निकलेगा तो ये ऊपर जाएगा।
अब ये जो भाप है जैसे ही ऊपर जाएगा, ऊपर क्या है, टेम्परेचर कम हो रहा है, ऊपर जाते हैं तो टेम्परेचर कम होने लगता है, तो ये जैसे ही कम होगा ये वापस से लिक्विड फॉर्म में एक तरीके से, ये एक तरीके से यहाँ से गैस बन के गया था, ऊपर यहाँ पे ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा। लेकिन जैसे लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा ये एक हीट छोड़ेगा जिसका नाम है लेटेंट हीट। अब जैसे ये ले, लेटेंट हीट छोड़ेगा यहाँ पर इस तरीके से क्लाउड्स बनने चालू हो जाएंगे और फिर जैसे यहाँ पर ये प्रोसेस चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, ये और ज़्यादा इंटेंसीफाई होता रहेगा और ज़्यादा पावरफुल होता रहेगा। यहाँ पे आप देख पाओगे उसी तरीके से क्लाउड्स बनते रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे जो समुद्र में ये लो प्रेशर बन रहा है उसके आसपास जो हाई प्रेशर है वो आकर मिलेगा, यानी ये और ज़्यादा इंटेंसीफाई होगा और ज़्यादा पावरफुल होगा। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके का स्टॉर्म देखने को मिल जाएगा, फिर ये आंधी तूफान आने लगता है। ओके, इस तरीके से जो है साइक्लोन ये बनते हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। ये आर्टिकल हमने पूरा तरीके से कंप्लीट कर लिया है हमारे ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पे आता है एक और आर्टिकल, ये बोला गया है जो डिजिटल मीडिया है उसको बोला यहाँ पे ये जा रहा है कि देखो आज के टाइम पर ना पूरे डिजिटली सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक नाम इस्तेमाल हो रहा है इंडियन वेरिएंट, ठीक है। हालांकि यहाँ पे देखो जो भी वेरिएंट मिल रहा है हम लोगों को, कोविड का जो भी वेरिएंट मिल रहा है, जैसे कि B point one point six one seven मिला, इसको नाम दे दिया गया इंडियन वेरिएंट। उसी तरीके से साउथ अफ्रीकन वेरिएंट, उसी तरीके से ब्रिटेन का वेरिएंट। तो यहाँ पे इस तरीके से नाम दिए जा रहे हैं। तो इंडिया यहाँ पर ये बोल रहा है देखो ये इंडियन वेरिएंट ना बोला जाए तो ज़्यादा बेटर होगा। ओके, क्योंकि यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है ये जो वेरिएंट है वो कहीं पर भी <laughs> सॉरी कहीं पर भी बन सकता है, किसी कंट्री का टैग देना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है और पहली बात ये सही भी नहीं है। तो वेरिएंट तो कहीं पे भी ये डेवलप हो भी सकता है। Now government ने सोशल मीडिया कंपनी से सभी से बोला देखो जहाँ पर भी ये इंडियन वेरिएंट का नाम मेंशन हो रहा है उसको जल्द से जल्द रिमूव कर दो, क्योंकि क्या है कि अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी इस चीज़ का ये जो टर्म है इसको एसोसिएट नहीं किया है कि हाँ ये इंडियन वेरिएंट है, ठीक है, मतलब कि इंडियन वेरिएंट का नाम जो है इससे इंक्लूड नहीं किया है। तो यहाँ पर इस तरह की चीज़ें हम लोगों को नहीं देखनी चाहिए, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसकी वजह से मैंने आर्टिकल डिस्कस भी किया है, वो ये है आज के टाइम पर आप देख पाओगे इस डेटा को अपना कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हो, अपने एसे में इस्तेमाल कर सकते हो, अपने आंसर राइटिंग में इस्तेमाल कर सकते हो, अगर कुछ सोशल मीडिया से रिलेटेड आता है तो। इंडिया आज के टाइम पर एक सबसे बड़ा मार्केट बन चुका है डिजिटल प्लेटफॉर्म का, जैसे कि गूगल, फेसबुक और ट्विटर, यहाँ पर आप देख पाओगे। और इसमें यहाँ पर यह बताया गया है व्हाट्सएप के जो यूज़र्स हैं वो लगभग 53 करोड़ जो हैं व्हाट्सएप के यूज़र्स हैं जो कि इंडिया के अंदर हैं। उसके बाद यूट्यूब के 44.8 करोड़ यूज़र्स हैं, फेसबुक के 41, 41 करोड़ यूज़र्स हैं, इंस्टाग्राम के 21 करोड़ यूज़र्स हैं, ट्विटर के 1.75 करोड़ यूज़र्स हैं। तो आप देख सकते हो इंडिया एक बिगेस्ट मार्केट बन चुका है इस डिजिटल, डिजिटल प्लेटफॉर्म का। ओके, इतने यूज़र्स है। उसके बाद हम लोग को बहुत सारे साइबर अटैक्स और ये ऐसी वाली ऐसी सारी चीज़ें भी देखने को मिलती हैं, आगे हम डिस्कस करेंगे, उसके ऊपर भी एक आर्टिकल है। देखो यहाँ पे ये भी बोला गया है, नेक्स्ट आर्टिकल है ये, यहाँ पे बात करी गई है कोविड की अगर कोई नेगेटिव रिपोर्ट आती है तो वो प्रॉब्लम आप कह सकते हो कि ख़त्म नहीं हुई है। मान लो कोई बंदा है, कोई पेशेंट है, उसको, उसको कोविड था, ठीक है, अब वो ठीक हो चुका है, उसकी जो रिपोर्ट है वो नेगेटिव आ चुकी है, तो उसकी समस्या ख़त्म नहीं हुई है, क्योंकि अभी भी जो है ये प्रॉब्लम्स वापस से रीडेवलप हो सकती हैं।
और यहाँ पे ये बताया गया देखो कि उसको वापस से री एडमिट करना पड़ सकता है। साथ ही साथ जिनको डायबिटीज़ वगैरह या फिर ओबिसिटी वाली सिचुएशन है उनको ये प्रॉब्लम्स वापस से फेस करने को मिल सकती हैं, ठीक है। उसके बारे में यहाँ पर बताया गया। नाउ कुछ प्रिकॉशंस दिए गए हैं, मतलब कि करना क्या है। देखो आप कोविड से रिकवर हो गए हो, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। उसके बाद कोई लापरवाही नहीं करनी है। सबसे बड़ी बात तो आपको एक हाइड्रेशन को मेंटेन करके रखना है, मतलब कि पानी पीते रहना है हमेशा, हेल्दी डाइट अपनी रखनी है और जो बाहर वाला खाना है ना, आउटसाइड वाली ईटिंग फूड है, उसको हैबिट को पूरी तरह से ख़त्म करना है, क्योंकि बाहर वाला खाना सबसे ज़्यादा खतरनाक है आज के टाइम पर, जो कि फूड बॉर्न डिजीज़ को पैदा कर देता है। उसके बाद अगर कोई पेशेंट है डायबिटीज़ से रिलेटेड या फिर हाई ब्लड प्रेशर से रिलेटेड, तो उसको अपना शुगर लेवल हमेशा मॉनिटर करते रहना है, चेक करते रहना है, ठीक है, और हमेशा कंट्रोल में रखना है उसको। ऐसा नहीं है कि आप लोग लापरवाही करके जो है इसको हम लोग जो है ऐसी छोड़ दिया है जिसकी वजह से ये लेवल और ज़्यादा बढ़ चुका है और उसकी वजह से और भी प्रॉब्लम्स आएंगी। कोविड होगा, कोविड के बाद हमने देखा जो म्यूकर माइकोसिस है वो भी को, जो है डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स के अंदर देखने को मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पर ये डाइट वगैरह चेंज करनी पड़ेगी, एकमात्र सोल्यूशन है इसका। तो यहाँ पर ये बताया गया है डॉक्टर्स के द्वारा, एक अवेयरनेस आर्टिकल था ना। उसके बाद आएंगे पेज नंबर एट के ऊपर। तो यहाँ पे एक आर्टिकल दिया गया है। देखो कल आपने न्यूज़ में काफ़ी हद तक देखा होगा कि जो एयर इंडिया फ्लाइट है, आपको मालूम होगा इसके बारे में, एयर इंडिया का जो डेटा है ना वो ब्रीच हो चुका है। अब यहाँ पे ब्रीच हो चुका है तो मतलब इसका तो आप कह सकते हो रिस्क काफ़ी आ चुका है, जिन लोगों का डेटा है वो ब्रीच हो चुका है, लोगों ने जो भी ट्रैवल किया होगा। तो इसमें हम बात करेंगे, सबसे पहले आपको ध्यान रखना है जिसने अगस्त 2011 से लेकर फरवरी 2021 तक ट्रैवल किया है, अगर किसी ने भी इस टाइम के बीच में ट्रैवलिंग करी है कभी भी, तो उसका डेटा यहाँ पर जा सकता है, उसका डेटा यहाँ पे ब्रीच किया गया है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। देखो ये सारा डेटा एयर इंडिया के पास तो नहीं था, ऑलरेडी यहाँ पर ये जो डेटा है इसको मेंटेन करने के लिए कहाँ पे रखा गया है, सीता के अंदर, ठीक है। एक सीता सर्वर है, ये सर्वर है जो कि सारा का सारा डेटा रखता है। नाउ इसी सर्वर पर ये साइबर अटैक हुआ है और जहाँ से इस डेटा को ब्रीच करा गया है। और ये बोला जा रहा है अभी तक कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है किसी भी कस्टमर के रिगार्डिंग, लेकिन ऐसा नहीं है कि फ्यूचर में भी ना देखने को मिले, पूरी पॉसिबिलिटी है कि फ्यूचर के अंदर ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है जिनका भी डेटा यहाँ पे ब्रीच किया गया है। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो एयर इंडिया है वो अपने कस्टमर्स को अभी आज के टाइम पर सभी को बता दिया है। और फिलहाल तो ये सिचुएशन ना काफ़ी पहले से देखने को मिली थी। जब ये पूछा गया एयर इंडिया से, ये सिचुएशन बहुत पहले से, देखो बोला ये जा रहा है कि लगभग 25 फरवरी को ये साइबर अटैक हुआ था, लेकिन अभी तक हम लोग को ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। तो एयर इंडिया कह रहा है कि यहाँ पर इनको खुद नहीं मालूम था एग्जैक्टली यहाँ पे क्या चल रहा था, कोई परफेक्टली इन्फॉर्मेशन इसके बारे में थी नहीं। अब फाइनली यहाँ पर सीता ने ये सारी इन्फॉर्मेशन दी, तो इसके बाद यहाँ पर पता चल चुका है। अब यहाँ पर ये सारा डेटा आपको मालूम, ये डेटा के ब्रीच के बारे में आपको मालूम चल गया है। ओके, नाउ खतरे में क्या क्या चीज़ें होंगी। देखो खतरे में आ, कुछ यहाँ पे आपका जो डेटा वो दिया गया है, साथ ही साथ जो क्रेडिट कार्ड है, सबसे मेन चीज़ क्रेडिट कार्ड भी आपका जो है यहाँ पर डिफिकल्टी में आ सकता है। लेकिन क्रेडिट कार्ड में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है सीवीवी डेटा। आपका मालूम होगा कार्ड के पीछे सीवीवी नंबर होता है।
है ना, ठीक है। तो सी वी वी नंबर जो है आपका ये परफेक्ट है, मतलब कि सी वी वी नंबर को कोई आप कह सकते हो प्रॉब्लम नहीं होगी। और उसी के साथ यहाँ पर एयर इंडिया ने ये भी बोला कस्टमर से कि आपने कहीं भी अगर जो है एयर इंडिया से रिलेटेड जो भी अपना पासवर्ड वगैरह डाल रखा है उस पासवर्ड को जल्द से जल्द अपना बदल दो, ओके, ताकि जो है आपको ये प्रॉब्लम आने वाले टाइम में ना देखने को मिले। उसके बारे में यहाँ पे आर्टिकल दिया गया। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में। इनका नाम है नरसिम्हम, ठीक है। नरमस नरसिम्हन ये एक मैथ साइंटिस्ट थे, इनकी डेथ हुई है, उसी वजह से ये पर्टिकुलर पर्सनैलिटी न्यूज़ के अंदर है। वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आप कह सकते हो उनको पद्म भूषण अवार्ड दिया गया था 1990 में। इनका पूरा नाम है मुदुम मुदुम्बाई शेषाचल्लू नरसिम्हन। और आप कह सकते हो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी बन जाते हैं क्योंकि यहाँ पर इनको बचपन से ही शौक था मैथ मैथमेटिक्स के अंदर। उसके बाद उन्होंने काफ़ी कुछ किया भी, काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है मैथमेटिक्स की फील्ड में, जैसे कि एल्जेब्रिक ज्योमेट्री में, डिफरेंशियल ज्योमेट्री के अंदर काफ़ी कुछ कंट्रीब्यूट किया है। उसके बाद बहुत सारे अवार्ड से इनको नवाजा गया, जैसे कि एस एस भटनागर प्राइज़ इनको 1975 में मिला, थर्ड वर्ल्ड अकेडमी अवार्ड मिला मैथमेटिक्स के लिए 1987 में, पद्म भूषण मिला 1990 में। इनकी लाइफ के बारे में बताया गया है कि देखो बचपन से इनको काफ़ी शौक था, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पर बात करी गई है। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे बात करी गई है, देखो ओडिशा के अंदर ये साइक्लोन यास देखने को मिल सकता है, मैंने भी आपको बता दिया। अच्छा हाँ, हम लोगों ने एक चीज़ तो क्लियर करी नहीं, चलो अच्छा हुआ यहाँ पे याद आ गया। साइक्लोन यास हम लोग को देखने को मिल सकता है ओडिशा में, ऐसा यहाँ पे बोला गया। लेकिन उसी के साथ यहाँ पे कौन से वाले रीजन में देखने को मिलेगा ये भी मैं क्लियर कर दूँ। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये वाला जो पर्टिकुलर रीजन है यहाँ से ये फॉर्म होगा और उसके बाद यहाँ पर इस वाले एरिया में जो है ये हिट होने के इसके काफ़ी हद तक चांसेस देखने को मिल रहे हैं। ओके, नाउ ये हमने देखा, इसके बारे में हमने बाकी सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, इसी के ऊपर आज का हमारा थंबनेल भी है। और ये बोला जा रहा है सारी जो हमारी स्टेट से रिलेटेड रैपिड एक्शन फोर्स है या फिर जो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स है, इन सबको डिप्लॉय कर दिया गया है, फैला दिया गया है पूरी तरह से, ताकि ये सिचुएशन ना देखने को मिले, डिस्ट्रक्शन कम से कम हो। ओके, नाउ उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आज के टाइम पर। देख पाओगे ओडिशा के अंदर, सबसे पहली बात तो इंडिया के अंदर ओडिशा ऐसी जगह है जहाँ पर आपको ट्राइब्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे, जो आदिवासी लोग हैं ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे। नाउ यहाँ पे कॉल ये लगाई गई है, एक तरीके से बोला ये जा रहा है कि इन ओडिशा ट्राइब्स को प्रोटेक्ट किया जाए, क्योंकि आज के टाइम पर जो कोविड है वो इन ओडिशा ट्राइब्स के अंदर फैल चुका है, खासकर पीवीटी पीवीटीजी ट्राइब्स के ऊपर। पीवीटीजी काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसका मतलब है particularly vulnerable tribe tribal groups, मतलब कि ऐसे ग्रुप जो कि पहले से ही काफ़ी खतरे में है, जिनकी पॉपुलेशन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कम है, उनके अंदर ये कोविड फैल चुका है। अब यहाँ पर बचे कुचे खुद हैं, यहाँ पे पचास साठ ये ट्राइबल पॉपुलेशन बची हुई है, इनके अंदर भी कोविड फैल जाएगा तो ये पूरी पूरा का पूरा ग्रुप खत्म हो जाएगा। जो ये चीज़ें चलती भी आ रही है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगी, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं होगा। तो उसके बारे में यहाँ पर ये बताया गया है, जो भी एक्टिविस्ट हैं, राइटर्स हैं, उन्होंने उड़ीसा गवर्नमेंट से बोला कि आपको एक इमीडिएट स्टेप लेना पड़ेगा, ताकि जो है आज के टाइम पर हम लोग जो ये लॉस देख रहे हैं इस लॉस से बचा जा सके। ओके, खासकर यहाँ पे बोला गया है जो पीवीटीजी हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, ठीक है, जैसे कि डोंगरिया ग्रुप हो गया, यहाँ पे आप देख पाओगे डोंगरिया, कोंद, बोंडा, ये सब ग्रुप हैं एक तरीके से, ये अलग अलग ग्रुप्स होते हैं इनके ट्राइबल पीपल के, और ये ओडिशा के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। इनके अंदर कोविड आज के टाइम पर फैलता हुआ नजर आ रहा है। नाउ क्वेश्चन ये है कि ये पीवीटीजी ग्रुप्स कौन से होते हैं, तो पीवीटीजी के अंदर यहाँ पे आप देख पाओगे ये नोट्स आपको मिल जाएंगे। पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप ये आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर टू में आपके एक दो टॉपिक हैं, जैसे कि इश्यूज रिलेटेड टू एससीज और एसटीज, ठीक है, शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स, उसके बाद government policies and interventions, health, ये सब टॉपिक आपको अपने जीएस पेपर टू के अंदर देखने को मिल जाएंगे। नाउ यहाँ पे बात करी गई है, देखो ये जो पीवीटीजी है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, इसको पहले ना एक प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप के नाम से लाया गया था, ठीक है। 1973 में इसको हम किसी और नाम से लेकर आए थे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो नाम है इसका हमने बदल कर इसको पीवीटीजी कर दिया था। लगभग 2006 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है इसका नाम बदल कर पीटीजी से पीवीटीजी कर दिया। उसके बाद 1975 में अगर हम बात करें तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसने आइडेंटिफाई किया कि जो मोस्ट वल्नरेबल ग्रुप्स हैं, मतलब कि ऐसे ग्रुप जो कि आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा खतरे के अंदर है, ठीक है, उनकी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा कम है, तो उनको यहाँ पे दर्जा दिया पीवीटीजी के अंदर, मतलब इस ग्रुप के अंदर डाला गया। और लगभग बावन ग्रुप्स डाल दिए गए थे तब तक, लेकिन 1993 में उसके बाद 23 ग्रुप्स को और ऐड किया है। नाउ आज के टाइम पर कितने ग्रुप्स हैं? आज के टाइम पर जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है, यानी जो ग्रुप, ये जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, कौन कौन से ग्रुप खतरे में हैं, वो हैं 75 ग्रुप्स हैं। टोटल आपको याद रखना है 75 ग्रुप्स आज के टाइम पर खतरे में हैं, ठीक है। और हमारे पास टोटल कितने शेड्यूल ट्राइब्स हैं? शेड्यूल ट्राइब्स हमारे पास देखने को मिलेंगे 705 के आसपास। ओके, इतने ग्रुप्स के अंदर 75 को पीवीटीजी का अंदर डाला गया। जो हाईएस्ट नंबर है वो आपको ओडिशा के अंदर देखने को मिल जाएंगे, जैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। अब यहाँ पर जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो क्या है, मतलब कि जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के अंदर डाला गया है, बेसिकली वो क्यों डाला जाता है, क्योंकि देखो ऐसी पॉपुलेशन है, सॉरी ऐसी ग्रुप है ये जिसकी पॉपुलेशन ऑलरेडी कम होती हुई नज़र आ रही है, ऑलरेडी इनकी डेथ होती हुई नज़र आ रही है। नाउ ये बहुत कम बच्चे हैं ये लोग, अब इनके अंदर कोविड फैल रहा है, ठीक है, उसी के बारे में यहाँ पे न्यूज़ है ना, तो यहाँ पे उन्हीं को डाला जाता है जो कि ऑलरेडी काफ़ी प्रॉब्लम में है, जो कि जिनकी पॉपुलेशन वगैरह कम हो रही है, लो लेवल ऑफ लिटरेसी है, ठीक है, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम जहाँ पर देखने को मिलती है, उनको पीवीटीजीज के अंदर डाला जाता है। ओके, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। नाउ चलते हैं आगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। उसके बाद आते हैं वर्ल्ड सेक्शन पर। नाउ देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। तो सबसे पहला आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे, ये नेपाल की पॉलिटिक्स के बारे में, हमारे लिए इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है। आप देख पाओगे नेपाल के प्रेसिडेंट ने वापस से जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसको डिसॉल्व कर दिया है। अब यहाँ पर ये डिसॉल्व किसके थ्रू किया गया है, आर्टिकल 76 क्लॉज 7 के अंडर में जो है इसको डिसॉल्व किया गया। और ये आर्टिकल ये भी बोलता है कि आने वाले छः महीने में इनको वापस से इलेक्शन करने पड़ेंगे, ये फिक्स करने पड़ेंगे, और ये आने वाले छः महीने में इलेक्शन को फिक्स करेंगे। उसके बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, छोड़ दो। यहाँ पे आता है एक आर्टिकल, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मालूम होगा पिछले कितने दिनों से इसराइल और फ़िलिस्तीन का कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी हद तक न्यूज़ के अंदर है। अभी यहाँ पर बीच में डिस्कशन किया गया कि जो इसराइल और फ़िलिस्तीन का ये कॉन्फ्लिक्ट है इसके अंदर क्या करा जाएगा, इसके अंदर सीज़ फायर युद्ध विराम लगाया जाएगा। ठीक है, बात चली रही थी कि उसके बाद वापस से ये वायलेंट क्लैश हो गया, वापस से जो इसराइली फोर्स और फ़िलिस्तीनियंस हैं आपस में भिड़ चुके थे, वापस से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई हैं। नाउ अब यहाँ पे क्या है, जब प्रॉब्लम्स वापस से क्रिएट हुई तो इजिप्ट यहाँ पर एक मीडिएटर बनकर आ रहा है। इजिप्ट जो है बातचीत करा रहा है इसराइल और हमास के बीच में, ताकि जो है ये जो बातचीत है इनकी ये संभाली जाए, एक तरीके से इनका जो बीच में डिस्प्यूट देखने को मिला है उसको कंट्रोल किया जाए। क्यों आ रहा है इजिप्ट बीच में, आगे हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पाओगे जो बर्बादी है ना ये काफ़ी काफ़ी हद तक हो चुकी है। लगभग यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो पैलेस्टीन के अंदर लगभग 2000 से ज़्यादा जो हाउसिंग यूनिट से जो घर हैं वो उड़ चुके हैं, उनको उड़ा दिया गया है। और मतलब कि आप समझ सकते हो क्या सिचुएशन क्रिएट हो रही है, जो है करोड़ों रुपए की इनकी इकॉनमी बर्बाद हो चुकी है। ओके, करोड़ों कह रहा हूँ, सॉरी, अरबों रुपए की इनकी इकॉनमी बर्बाद हो चुकी है। अरबों रुपए की आज के टाइम पर ये लोग मदद भी मांग रहे हैं। चलो आगे मैं आपको मैप दिखाता हूँ। नाउ यहाँ पे आप लोग ये मैप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इसराइल और नीचे आपको ये वाला रीजन हो जाए देखने को मिल जाएगा इजिप्ट। ओके, जहाँ पे मैं डॉट लगा रहा हूँ। अब ये जो लड़ाई है ये पैलेस्टीनियन से चल रही है। जो पैलेस्टीन है वो कहाँ कहाँ पे रहते हैं? पैलेस्टीनियन रहते हैं वेस्ट बैंक वाले रीजन में और गाज़ा पट्टी वाले रीजन में। अब इन दोनों रीजन में एक डिफरेंस है। इन दोनों रीजन में डिफरेंस ये है कि यहाँ पर तो गवर्नमेंट का कंट्रोल है, यहाँ पर हमास का कंट्रोल है जो कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। ओके, अब यहाँ पे बात क्या करी गई, देखो जब ये हमास का यहाँ पे कंट्रोल देखने को मिल रहा है, अब ये जब सिचुएशन क्रिएट हुई थी जेरूसलम में, जो शेख जर्रा एरिया है वहाँ से सब कुछ विवाद शुरू हुआ ना, उसके बाद हमास एक्टिव हुआ, हमास ने यहाँ पे रॉकेट दागे, इसराइल ने यहाँ से जो है एयर स्ट्राइक करी, ये सिचुएशन चल रही थी। अब इसी के बीच में काफ़ी ज़्यादा बर्बादी हुई, बहुत सारे लोगों की जान गई और उसके बाद यहाँ पर इकॉनमी भी काफ़ी हद तक बर्बाद होती हुई नजर आई है। बीच में यहाँ पे कोशिश ये करी गई थी युद्ध विराम लगाया जाए, जो बाइडन ने यहाँ पे कोशिश करी, लेकिन युद्ध विराम यहाँ पर सक्सेसफुल नहीं हुआ, वापस से यहाँ पे डिस्प्यूट देखने को मिल गया। नाउ यहाँ पे इजिप्ट जो आ रहा है, यहाँ पर आप देख पाओगे जो ये इजिप्ट है ना, इजिप्ट मीडिएशन का काम करा रहा है एक तरीके से। इजिप्ट जो है इसराइल और हमास के बीच में बातचीत करवा रहा है कि इनके डिस्प्यूट जो है रिजॉल्व हो जाए। क्यों? क्योंकि जो ये गाज़ा है ना, यहाँ से लोग भाग रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं। भाई इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, माइग्रेट कहाँ करेंगे? इजिप्ट के अंदर कर रहे हैं। ठीक है, इजिप्ट के अंदर आ रहे हैं, इजिप्ट के अंदर फिर यहाँ पर एक तरीके से रेफ्यूजी क्राइसिस देखने को मिल जाएगा, ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगी, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया। ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप देख पाओगे, यहाँ पे बात करी गई है म्यांमार के अंदर जो सिचुएशन क्रिएट हो रही है। म्यांमार की आपको मालूम होगा मिलिट्री ने कंट्रोल संभाल रखा है पूरी तरह से म्यांमार के ऊपर। एक फरवरी में यह तख्ता पलट हुआ था, वहाँ की जो सरकार थी उसको हटाकर यहाँ पे मिलिट्री ने अपने कब्जे में सब कुछ कर लिया। रिपोर्ट ये आ रही है कि ये इंसान जो है ये आगे भी कंट्रोल करने की पूरी तरह से सोच रहा है। कैसे? रिपोर्ट यहाँ पे ये बताती है कि देखो अभी ना आने वाले जुलाई में इनका रिटायरमेंट होना था, ठीक है, ये इन्होंने जो है पूरे कंट्रोल कर रखा है, मिलिट्री का हेड है या मिन ओंग लैंग जो है। अब यहाँ पर इनका रिटायरमेंट होना था जुलाई में क्योंकि पैंसठ साल के हो रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि ये अपने आप ही अलाउ ये कर रहे हैं कि जो मिन ये कि जो है आने वाले टाइम पे सर्व करने वाले हैं और भी सर्व करने वाले हैं। जो जो जुनता होती है, मतलब कि ये जो मिलिट्री लीडर हैं इनकी जो मैंडेटरी रिटायरमेंट एज होती है कि एक तरीके से यहाँ पर इनको रिटायर होना ही होना है इस पर्टिकुलर एज में। अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वो रिटायरमेंट एज नहीं होगी, अब ये कंटिन्यू करने वाले हैं, आने वाले टाइम पर सर्व करने वाले हैं, ऐसी बहुत सारी रिपोर्ट्स बता रही हैं और हो भी सकता है डेफिनेटली जो है ये अपनी मैंडेटरी रिटायरमेंट एज है उसको हटा रहे हैं, हटाने वाले हैं ताकि जो है ये आने वाले टाइम तक सर्व कर सकें और इसी तरीके से वहाँ की जनता का खून पी सकें। <laughs> इस तरीके से वहाँ पे, क्योंकि वहाँ की जो लोग हैं वो इतनी प्रॉब्लम्स में आ चुके हैं। आप देख पाओगे फरवरी से अभी तक लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अभी तक लोग कह रहे हैं कि हम लोग को ये जो मिलिट्री को है, ये हमें जो मिलिट्री का रूल है, मिलिट्री गवर्नमेंट है, हम लोग को ये नहीं चाहिए, हम लोग को वापस से हमारी कंट्री के अंदर डेमोक्रेसी चाहिए। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे ये बात करता है जो चाइना के फादर ऑफ हाइब्रिड राइस हैं, ठीक है, हाइब्रिड राइस के फादर, इनकी डेथ हो गई, उसी वजह से न्यूज़ के अंदर हैं। ये वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखो इनका नाम क्या है, इनका नाम है युआन लोंगपिंग। इन्होंने जो है ये चाइना के अंदर तो काफ़ी कुछ किया ही है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है, ये आपसे पूछा जा सकता है, 2004 में इनको सम्मानित किया गया था वर्ल्ड फूड प्राइज़ से। ओके, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब इन्होंने ये जो ये नई टाइप की राइस की टेक्नोलॉजी, चावल के लिए टेक्नोलॉजी जो लेकर आए थे, इससे चाइना कोई बेनिफिट नहीं मिला, और भी बहुत सारी कंट्रीज़ को उन्होंने बेनिफिट दिया, बहुत सारी कंट्रीज़ में ये गए, ठीक है, उनको यहाँ पर एडवाइस दी, उनको यहाँ पर एक तरीके से ट्रेनिंग दी, ठीक है। तो उसके बारे में लगभग पचास कंट्री के अंदर ये घूमे, उसके बाद यहाँ पर इन्होंने और ज़्यादा इस चीज़ के बारे में पहचान दी, तो उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। नाउ आगे बढ़ते हैं और संडे में देखो सबसे इंपॉर्टेंट पेज आता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। संडे में एडिटोरियल सेक्शन नहीं आता, साइंस एंड टेक का पेपर आता है। तो यहाँ पे जो साइंस एंड टेक का पेपर है, यहाँ पे हमारे लिए बेसिकली दो आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पहला आर्टिकल तो यहाँ पर ये बोलता है जो ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी है। अब यहाँ पर एक तरीके से मीटिंग हुई है ब्रिक्स की। ब्रिक्स क्या होता है कि हम डिस्कस करेंगे। ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप है। अब यहाँ पे इनकी मीटिंग हुई, इन्होंने यहाँ पे डिसाइड ये किया है जो टेलीस्कोप के अंदर नेटवर्किंग है, एक तरीके से जो डेटा नेटवर्क है, ये आपस में कंट्रीज में मिलकर काम करने वाली है। ये आप देख पाओगे जो ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप है, इन्होंने रिकमेंड ये किया है कि जो नेटवर्किंग ऑफ टेलीस्कोप है इन सारी कंट्रीज़ के अंदर एक जो डेटा नेटवर्क है उसको क्रिएट किया जाएगा, ठीक है। मतलब सारी कंट्रीज़ को जो ब्रिक्स के अंदर आती हैं, इस ग्रुप के अंदर आती हैं, वो कौन कौन सी हैं आगे मैं आपको बताऊंगा। तो ब्रिक्स के अंदर जो कंट्रीज़ आती हैं उनको एक तरीके से सभी सभी लोगों को डेटा नेटवर्क से कनेक्ट किया जा सके, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। अब ये देख पाओगे क्यों आ रहा है न्यूज़ ये। न्यूज़ ये है क्योंकि एक ऑनलाइन मोड में मीटिंग हुई है लगभग उन्नीस मई और बीस मई में, जिसको इंडिया ने होस्ट किया था। ये सातवीं मीटिंग हुई है ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप की, यानी एस्ट्रोनॉमी के लिए हम लोग जो है रिसर्चेस करने वाले हैं और साथ ही साथ हम लोग बिल्ड करेंगे एक नेटवर्क ऑफ इंटेलिजेंट और साथ ही साथ स्टडी करेंगे एस्ट्रोनॉमिकल फिनोमेना की, यूनिवर्स के अंदर स्टडीज़ करी जाएगी, सारी कंट्रीज़ मिलकर करेंगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर काम किया जाएगा, मशीन लर्निंग एप्लीकेशन के ऊपर काम किया जाएगा। ओके, साथ ही साथ जो है इन सभी कंट्रीज़ जो कि ब्रिक्स के अंदर आती है उनको एक डेटा से कनेक्ट करने की बात करी गई है।
यहाँ पे आप देख पाओगे सारी कंट्रीज़ मिलकर काम करने वाली हैं और यहाँ पर इन सभी कंट्रीज़ ने एग्री कर लिया है कि ये लोग सब मिलकर एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट को जो है ये डेवलप करेंगी, जो कि यहाँ पर मैंने आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में बताया। तो ये कंट्रीज़ कोलेबरेट करके काम करेंगी। वापस से बार बार वही बात दोहराई जा रही है। अब आते हैं हम अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ पर, वो है ब्रिक्स। ब्रिक्स जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर टू में आपको इंटरनेशनल रिलेशंस का एक पॉइंट देखने को मिलेगा, वहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। नाउ ब्रिक क्या है, एक एक्रोनिम है। एक्रोनिम मतलब कि एक फुल फॉर्म होती है, मान लो एक फुल फॉर्म है, ठीक है, फुल फॉर्म के जो आगे आगे के शब्द होते हैं, ठीक है, मतलब ऊपर आगे आगे के हर एक वर्ड के आगे आगे के शब्द होते हैं, उसको बोला जाता है एक्रोनिम। एक्रोनिम मतलब अब ब्रिक्स की फुल फॉर्म क्या है, ब्रिक्स की फुल फॉर्म है Brazil, Russia, India, China and South Africa, सारी कंट्रीज इसके अंदर हैं, ठीक है। तो बी से ब्राज़ील यानी कि बी हो गया, आर से रशिया, आई से, ये सब एक्रोनिम होते हैं। तो यहाँ पर ये बोला गया कि देखो ये सारी कंट्रीज़ हैं इसके अंदर। अब ये जो स्ट्रक्चर है इसका अगर हम बात करें, इनमें समिट वगैरह देखने को मिलती है, काफ़ी सारी समिट होती हैं। मेन फीचर्स क्या हैं, मेन फीचर्स अगर हम बात करें तो ब्रिक्स के अंदर लगभग दुनिया भर की जितनी भी पॉपुलेशन है, दुनिया में जितनी जनसंख्या है उसकी चालीस परसेंट ब्रिक्स के अंदर आती है। थर्टी परसेंट जी डी पी जो है वो ब्रिक्स की अकेले की यहाँ पे जीडीपी देखने को मिल जाएगी। ओके, उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे एक चीज़ और बताई गई, जो साउथ अफ्रीका है उसको इन्वाइट किया गया था ब्रिक में, लगभग दिसंबर 2010 में उसको इन्वाइट किया गया था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने साउथ अफ्रीका का रीजन भी बढ़ा दिया, यानी कि ब्रिक पहले हुआ करता था, बाद में इसको एस लगा दिया गया, साउथ अफ्रीका लास्ट में ऐड हुआ था। ऑब्जेक्टिव क्या है, जो ये ब्रिक्स वाली कंट्रीज़ हैं ये आपस में मिलकर अपने रिलेशंस को मेंटेन करें, कॉपरेशन में काम करके, मतलब आपस में मिलकर चलें, एक तरीके से जो डेवलपमेंट है उसको करें आपस में मिलकर। जिस तरीके से हम लोग अभी देख पा रहे हैं न्यूज़ क्या है, ये सब मिलकर डेटा को डेटा नेटवर्क के अंदर एक दूसरे कंट्रीज़ को ये लोग कनेक्ट करने वाले हैं। नाउ जो ब्रिक्स है ये आप देख पाओगे हर एक मेंबर की ग्रोथ के ऊपर काम करेगा, ठीक है। ये लोग डेवलपमेंट के ऊपर काम करेंगे, पॉवर्टी को कम करने के लिए यहाँ पर ये सभी लोग काम करने वाले हैं। इनके बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं जो कि ये जो है आप कह सकते हो वर्क करने वाले ये जो ब्रिक्स कंट्रीज़ हैं ये सारी कंट्रीज़ अपने मेन ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर वर्क करने वाली है। मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि सारी कंट्रीज़ कॉपरेट करके काम चल काम करते हुए नजर आएँ, ठीक है, जो कि हम लोगों को अभी बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनके बीच में डिस्प्यूट चलता है तो ये चीज़ें नज़र नहीं आती हैं। फिलहाल यहाँ पर जो लिखा है, जो इसका मेन मुद्दा है वो तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा। नाउ उसके बाद आता है आज का नेक्स्ट आर्टिकल और लास्ट आर्टिकल। बात करी गई है वाइट फ्लाइज के बारे में। तो वाइट फ्लाइज क्या होती हैं आप देख पाओगे, ये जो पत्ते हैं, ठीक है, पेड़ हैं, पेड़ के ऊपर आपको छोटी छोटी वाइट फ्लाइज देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब ये जो है ना, ये जो वाइट फ्लाइज हैं ये पेड़ को सड़ा देती हैं। नाउ यही बोला जाता है, अब यहाँ पे आर्टिकल के अंदर यही बोला गया है जो वाइट फ्लाई हैं कैसे आई हैं, इंडिया के अंदर कैसे आई, कहाँ पर देखी गई और किस तरीके से ये हमारी फसलों को बर्बाद कर रही हैं। तो अगर हम बात करें तो समर में यानी कि साल 2016 में, साल 2016 की गर्मियों में हम लोगों ने एक तरीके से इस चीज़ के ऊपर इन्वेस्टिगेट वगैरह करा है, ठीक है।
एक कोकोनट फील्ड था, यानी कि कोकोनट का कोकोनट का पूरा फील्ड था तमिलनाडु के अंदर, वो पूरा बर्बाद किया गया इन वाइट फ्लाइज के द्वारा। नाउ ये जो वाइट फ्लाइज हैं ये पहली बार आप देख पाओगे इंडिया के अंदर देखने को मिली थी केरला के अंदर 1995 में। ओके, अब यहाँ पे स्टडीज़ क्या क्या बताती हैं, कैसे कैसे ये आई इंडिया के अंदर, उसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले ये देखो स्टडीज़ उसके बाद आगे भी चलाई गई, 2015 से लेकर 2020 तक स्टडीज़ करी गई और ये बताया गया जो ये वाइट फ्लाई का पैटर्न है काफ़ी बढ़ चुका है इंडिया के अंदर, पूरी कंट्री में आप देख पाओगे ये वाइट फ्लाइज देखने को मिलेंगी। ये जो टीम है पूरी की पूरी विजिट करी, लगभग पाँच से दस लोकेशन, ये लोग हर एक डिस्ट्रिक्ट के पाँच से दस लोकेशन घूमे, पाँच से बारह डिस्ट्रिक्ट में घूमे, खास खासकर लक्षद्वीप में भी ये लोग गए। उसके बाद यहाँ पे पता लगाया कि वाइट फ्लाइज हैं, तो ऑब्वियस सी बात है सब जगह वे वाइट फ्लाइज देखने को मिली हैं। जो इनका जीनोमिक डीएनए है उससे ये पता चलता है जो वाइट फ्लाई है इनकी आठ प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं, एट इन्वेसिव स्पीशीज़ इनकी देखने को मिलती हैं। और जो ये वाइट फ्लाई है बेसिकली कहाँ पर देखने को मिलती है, ये कैरेबियन लैंड में या फिर सेंट्रल अमेरिका के अंदर देखने को मिलती है। इंडिया के अंदर कैसे आई, तो देखो मोस्ट प्रोबेबली ये बोला जाता है कि अगर कोई यहाँ पर आया होगा, ठीक है, या फिर जैसे हम लोग प्लांट वगैरह इंपोर्ट करते हैं तो उसके अंदर ये वाइट फ्लाई आ गई होगी, या फिर साथ साथ में कोई टूरिज्म टूरिस्ट वगैरह आया होगा इंडिया के अंदर, प्लांट वगैरह लेकर आया होगा, तो उसके थ्रू यहाँ पर वाइट फ्लाई आई है इंडिया के अंदर, क्योंकि पहले ये इंडिया के अंदर नहीं हुआ करती थी, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया। नाउ टीम ने नोट ये भी किया है, देखो ये जो पहली वाइट फ्लाई है इसका एक साइंटिफिक नाम दिया गया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। साइंटिफिक नाम है एल्यूरोडिकस डिस्पेरसस। तो यहाँ पे एक तरीके से ये आपको सभी जगह पर देखने को मिलेगा इंडिया के अंदर, खाली जम्मू कश्मीर में नहीं देखने को मिलेगा, बाकी सब जगह पर ये वाइट फ्लाई देखने को मिलती है। उसी तरीके से दूसरी है रुगोस स्पेरलिंग वाइट फ्लाई करके, ये आपको पोलाची के अंदर देखने को मिलेगी जो कि तमिलनाडु में है, ठीक है। ये भी पूरी कंट्री के अंदर, ये 2016 में सिर्फ तमिलनाडु में देखने को मिलती थी, आज पूरी कंट्री में फैल चुकी है। इनफैक्ट अंडमान निकोबार लक्षद्वीप आइलैंड पे भी ये वाइट फ्लाई पहुंच चुकी है। तो आप समझ सकते हो इतनी दूर तक ये पूरी तरह से फैल चुकी है। बहुत सारी रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि हाल ही में एक कोकोनट और ऑयल पाम फील्ड था पूरा का पूरा इंडिया के अंदर 1.35 लाख हेक्टेयर्स का, ठीक है। तो इसको पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है इन वाइट फ्लाइज ने। ये फसलों को काफ़ी ज़्यादा बर्बाद करती हैं, खाती खाती चली जाती हैं और ये जो वाइट फ्लाई है लगातार इंक्रीज होती हुई चली जाती हैं। कैसे? देखो जहाँ पर भी पेड़ पर बैठी है, एक तो पहली बात वहाँ पर उन्होंने खा लिया, जिस जो भी खाना है उस पर बैठ कर खा लिया खाना, उसके बाद वहीं पर ब्रीडिंग करना, ठीक है, जिससे कि जो है इनकी पॉपुलेशन काफ़ी तेज़ी से बढ़ती हुई नज़र आती है। उसके बाद जो ये इन्वेसिव वाइट फ्लाई हैं ये आप कह सकते हो एक्सपेंड होती हुई नज़र आ रही हैं, खासकर ऐसी प्लांट स्पीशीज़ पर जो कि ऑलरेडी काफ़ी कम है। ऐसी प्लांट जो हमारे पास प्रजातियां हैं पौधों की जो पहले से ही कम है उनको ये और बर्बाद कर रही हैं, जैसे कि कोकोनट, बनाना, मैंगो, सपोता, सपोता कौन सी होती है वो चीकू जिसको हम लोग बोलते हैं, guava, cashew, oil palm, ornamental plants, ठीक है, बॉटल पाम, ये सभी है, इन सभी को बर्बाद करती हुई जा रही हैं वाइट फ्लाइज जो कि पहले से ही हमारे पास वल्नरेबल सेक्शन के अंदर हैं, पहले से ही बहुत कम है ये। उसके बाद जो वाइट फ्लाइज हैं ये काफ़ी डिफिकल्ट है इनको कंट्रोल करना, लेकिन फिर भी इसका कंट्रोल करने का इलाज है, वो है एक फंजाई। फंजाई का नाम है एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई। अब ये जो फंजाई है ये इन इंसेक्ट्स को मार सकती है, ठीक है, इनको मार सकती है पूरी तरीके से। और जो ये फंजाई ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, ऐसा नहीं है कि आपको नुकसान पहुंचेगा या एनवायरनमेंट को इससे नुकसान पहुंचेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, इसको हम लोग मार भी सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन है वाइट फ्लाइज के बारे में। ओके, तो आई होप आप लोगों को गाइस सभी चीज़ क्लियर हो गई होंगी। नाउ यहाँ पे करते हैं हम लोग अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.